असलाम अलेकुम मैं हुसाना रहान और खुशामधीत कहती हूँ आपको अपने यूट्यूप चैनल पे आज मैं आपको कुरेशे के ये बटरफ्लाइज बनाना से खा रही हूँ जो के बहुत एजी है बस आपको स्टिचेज आने चाहिए अगर आपको बेसिक स्टिचेज नहीं आते हैं तो मेरे बेसिक कुरेशे के वीडियो में जाकर आप वो स्टिचेज पहले देख लीजेए प्लीज अच्छा जी मैंने ये दो अलग-अलग हुक साइज से बटरफ्ला कि यह 4 mm हुक से बनाएगया है तो आप डिपेंड करता है कि आप कितनी बड़ी बटरफ्लाइ बनाना चाहते है तो आज मैं आपको जो से खा रही हूं बटरफ्लाइ वह मैं बना रही हूं 4 mm क्रोशे हुक से ताके आपको ईजिली समझ आ जा रहे तिक है जी इट डिपेंस क आपको कौन सा उन चाहिए मैं अभी फोर प्ला इर्स अमाल कर रही हूँ जो के मोटा उन है ठीक है जी तो सबसे पहले हमने क्या करना है कि हमने मैजिक लूप बनाना है जो इसका मैंने आपको अकसर तरीका बताया है अपनी वीडियोस में और फिर बता रही हूं इस तरीके से लेफ्ट हैंड में आपने ओन लिया और राइट से ऐसे रैप किया दो फिंगर्स पे उपर इस तरह क्रॉस आएगा तो एक क्रॉस के नीचे से एक थ्रेड के पहले वाले के और दूसरे वाले के उपर से ऐसे इसको यह ले लेंगे और यहां से इसको इस तरह पकड़ के तीन चेंड बनाएंगे एक दो और यह तीन सर्कल को आप यहां से छोटा करेंगे छोटा सिरा है उसको कैचेंगे तो यह सर्कल छोटा हो जाएगा सर्कल के सेंटर में हमें साथ हाफ डबल कुरेशिया बनाने हैं तो यह एक दो तीन चार पांच छे और यह साथ साथ हाफ डबल कुरेशिया बनाने के बाद आपको इस तरीके से को खैंच के सेंटर बंद कर देते ना औप फिर आपने क्या कर्ना है कि जो हमने चेंग बनाय करए था उसमें जो हमारी second chain है यह फर्स चेंग यह हमारी सेकेंड चेंग है इस सेकेंड चेंग में हमने slip stitch देना है इस तरह से slip stitch देने के बाद हम 3 chains बनाएंगे 1,2,3 यह 3 chains बनाने के बाद जहां हमने slip stitch दिया है यह देखें यह space है यहां पर थोड़ा zoom in कर दो यह देखें इस space में हमने 4 triple kurisha बनाने है triple kurisha क्या है इसे 2 दफ़ा stick पर wrap किया और इस वाले section में यहां पर यह उन निकाला फिर wrap किया दो से फिर दो से फिर दो से यह आपका triple kurisha है यह आपने इसमें और 3 बनाने है यानि total 4 होंगे तो यह एक दो तीन और यह चार अगर आपको कोई भी stitches नहीं आते हैं तो मेरे basic kurisha की वीडियो में प्लीज आईए वहां पर आपको यह stitches मैंने सिखाय रहे हैं अब क्या करना है हमने तीन chains बनानी है एक दो तीन तीन chains बनाके यहां पर हमने जो यह बनाया है इसके साथ यह वाला stitch यहां इसमें हमने slip stitch देना है तीन chains बनाई और अब हम इसमें यह slip stitch दे रहे हैं यह देखें यह आपकी butterfly का जो बड़ा वाला wing है front wing वह मैं आपको बता रही हूं यह देखें यह बड़ा front वाला wing है यह हमने complete कर दिया है अब हम second वाला बनाएंगे wing इसके लिए 2 chains बनाएंगे एक और यह दो और slip stitch जहां हमने दिया है उसकी साथ वाले stitch में तीन डबल कुरेशिया बनाएंगे एक दो और यह तीन अब हमने दो चीन्स बनानी है एक और यह दो दो चीन्स बनाने के बाद हम next stitch में slip stitch देंगे यहां हमने बनाएं तीन डबल कुरेशिया अब हम इस वाले stitch में next stitch में slip stitch देंगे यह देखें अब हम दो चीन्स बनाएंगे फिर से एक और यह दो और next stitch में फिर से तीन डबल कुरेशिया हमने करना है तो यह एक दो तीन फिर से दो चीन्स यह तीन कंप्लीट हो गया अब दो चीन्स बनाएंगे फिर से एक यह दो और next stitch में slip stitch देंगे हम इस तरह से अब लास्ट हमारा सेक्शन तीन चीन्स बनाएंगे एक दो तीन फिर से next stitch में चार ट्रिपल कुरेशिया हमने करने हैं यह दो शॉरी एक्शली जब मोटा ओन होता है तो इसमें इतने थ्रेट्स होते हैं कि यह अक्सर प्रॉब्लम करते हैं बट क्यूंके वीडियो के लिए demonstration के लिए मुझे यह यूज करना पड़ा ताकि easily मैं आपको समझा सकूँ यह दो तीन चार त्रिपल कुरेशिया हमने कंप्लीट कर लिया है अब हम फिर से चीन थ्री बनाएंगे वान टू थ्री और यहां पर यह इसका जो नेक्स स्टिच है इसमें हमने लास स्टिच जो हमारा बचा है इसमें हमने स्लिप स्टिच दे देना है इस तरह से ठीक है अब हम एक चेन बनाएंगे और थ्रेट को जो है वह वह उन को काट देंगे अब आप चाहें तो आप इसी कलर का या यहां पर इसका सेंटर आएगा या कंट्रास्टिंग कलर का थ्रेट इसके उपर यूज कर सकते हैं इसके उपर यह चेन स्टेच लाने के लिए सबसे पहले हम इनको जो एक्स्टा टेल्स हैं उनकी इनको हाइट कर देतें इस तरीके से आपने ये ओन की स्वी लेनी है और आप इसको थ्रेट को जो है वो अंदर की तरफ हाइट कर देंगे इस तरह से ये देखें और इसी तरीके से हम सेंटर थ्रेट को भी हाइट कर देंगे अच्छा अगर आपको ये बटरफ्लाइ किसी चीज पर सीनी है तो आप सेंटर टेल लंबा रखेंगे ताकि आप इजी ली इसको सी सके वरना आप इसको अगर कहीं ग्लू से चुपकाना चाहरे हैं बटरफ्लाइ बना के तो आप यह इस तरह से हमने करके सेंटर को शट कर दिया बंद कर दिया और यह कर दिया यह आपका बटर फ्राय रही है अब हम इसका सेंटर में आपको बता दूं तो मैं यहां पर कंट्रास्टिंग फैब्रिक ले रही हूं इसका तरीका भी मैंने आपको काफी वीडियो में बताया है अब हम दस चेंज बनाएंगे अगर आपकी बटर फ्लाइ चोटी है तो आठ चेंज भी काफी है वरना अभी मैं दस बना रही हूं एक दो तीन चार पांट छे साथ आठ नौ दस यह दस चेंज बनाके आपने यहां से ऐसे रखना है यह बटर फ्लाइ का फ्रंट है फ्रंट पे हमने यह ऐसे यहां से रखा और यहां से बैक से इसको थोड़ा सा स्ट्रेच करेंगे कहेचेंगे इसको बहुत लूज नहीं र हमने इन्वेन हुक को डाल दिया ऐसे और इस थ्रेट को उन को हमने इस चेंज से निकाला और इससे भी निकाल लिया इस तरह से और एक चेंज बनाई और इस उन को काट दिया अब हम इसको एज्जस्ट कर लेते हैं अगर बहुत ज्यादा लूज होगा आपका यह सेक्शन तो फिर यह पूरा चेंज है यह रोल होती रहेगी और इसका फ्रंट सेक्शन है यहां पर यह नहीं आएगा अब हमने इन दोनों टेल्स को लेके यहां पर गिठान लगा देनी है ताके यह जैसे बटरफ्लाई का थ यह देखें यह आपकी बटरफ्लाई रिडी है उमीद है आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी मजीड वीडियो के लिए मेरी चानल को सब्सक्राइब केज़े लाइक का बटन दबाएए मेरी वीडियो को अपना टाइम देने के लिए थैंक यू सो मॉच